Good morning everyone. Myself Dr. Sibaji Sarkar. Today I am going to discuss about the topic on stereoisomerism. इस स्टेरियोआइसोमरिज्म्स के अंदर आज मैं आपको समझाने वाला हूं optical isomers क्या है और उसके साथ ही साथ मैं आपको समझाने वाला हूं स्पेसिफिक रोटेशंस रिगार्डिंग पॉइंट्स और उसके साथ मैं आपको कुछ सिंपल ट्रिक सिखाने वाला हूं जिस ट्रिक को अप्लाई करके स्पेसिफिक रोटेशन रिगार्डिंग जो न्यूमेरिकल NEET लेवल में और University लेवल में पूछा जाते हैं उसे आप बहुत ही सिंपल तरीके से उसे सॉल्व कर सकते हो। तो ये सभी पॉइंट जानने से पहले या सभी पॉइंट को देखने से पहले मैं सभी स्टूडेंट्स एंड सभी व्यूअर को मेरा चैनल DR SARKAR'S HOME TUITION में सभी को वेलकम करता हूं। और उसके साथ ही साथ मैं सभी स्टूडेंट्स एंड व्यूअर को ये बोलना चाहता हूं, जो भी स्टूडेंट्स ने या जो भी व्यूअर ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मेरा चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद मेरा चैनल के अंदर जितनी सारी वीडियो है सभी वीडियो को देखे और समझे, और उसके बाद भी उसके मन के अंदर कोई भी टाइप के डाउट एंड क्वेश्चन है तो उस कंडीशन में स्टूडेंट्स एंड व्यूअर मुझे क्वेश्चन पूछ सकता है मेरे चैनल के कमेंट बॉक्स के अंदर, नहीं तो मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। और इस वीडियो को जब आप देखोगे प्लीज आप वीडियो को लास्ट तक देखना, और वीडियो को आप लास्ट तक नहीं देखोगे तो वीडियो के अंदर जो मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझाने वाला हूं उस पॉइंट को आप समझ नहीं पाओगे। और वीडियो देखने के बाद प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और उसके साथ ही साथ कमेंट भी कर देना। इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इस वीडियो के रिगार्डिंग जितनी सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट और क्वेश्चन है सब आपको मिल जाएंगे। और उसके साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको बाकी मेरा सभी वीडियो के लिंक भी मिल जाएंगे, तो उसे क्लिक करके भी आप बाकी वीडियो को एंजॉय कर सकते हो। तो अभी हम लोग देख लेते हैं optical isomers क्या होते हैं। तो optical isomers मीन्स हम लोग उस आइसोमर, उस कंपाउंड को ऑप्टिकल आइसोमर बोल सकते हैं जो कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। इसका मतलब optically active means, optically active means जो प्लानो पोलराइज लाइट को रोटेट करवा सकते हैं। तो प्लानो पोलराइज लाइट क्या है, तो वो देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं जो ऑप्टिकल आइसोमर क्या है। The compound which having the same molecular formula but different optical rotation. इस जगह पे आपको याद रखना है the compound which having the same molecular formula, जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम होंगे लेकिन क्या डिफरेंस होंगे, उस जगह पे आप उसका ऑप्टिकल रोटेशन आप अलग देखोगे। उस कंडीशन में हम लोग उसे क्या बोल सकते हैं, ऐसे आइसोमर को हम लोग ऑप्टिकल आइसोमर बोलते हैं और इस फिनोमिना को हम लोग optical isomers बोलते हैं। तो जैसे मैंने बोला जो रोटेशन करवा सकते हैं, प्लानो पोलराइज को, प्लानो पोलराइज लाइट को रोटेट करवा सकते हैं, और जो कंपाउंड ऐसे रोटेट करवा सकते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है। इसका मतलब हम लोग सामारी इसका निकाले तो ऑप्टिकली एक्टिव मीन्स जो प्लानो पोलराइज लाइट को रोटेट करवा सकते हैं, जो कंपाउंड के पास ऐसे कैपेसिटी है ऐसे कंपाउंड को हम लोग क्या कंसिडर कर सकते हैं, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड के हिसाब से कंसिडर कर सकते हैं। और इस जगह पे स्टूडेंट्स को ये पॉइंट को याद रखना है, वही कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं और वही कंपाउंड प्लान और पोलराइज लाइट को रोटेट करवा सकते हैं। जिस कंपाउंड के पास आप क्या देख पाओगे, जिस कंपाउंड के पास आप चिराल मॉलिक्यूल देख पाओगे, जो मॉलिक्यूल चिराल कार्बन कंटेन करेंगे, जो मॉलिक्यूल चिराल मॉलिक्यूल होंगे। तो चिराल मॉलिक्यूल क्या होते हैं, चिराल कार्बन क्या होते हैं, वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देख लेंगे। तो यहाँ पर आप सिंपल इतना याद रखो, जो कंपाउंड आपका चिराल मॉलिक्यूल हुआ, कंपाउंड के पास आपका चिराल कार्बन रहा, तो उस कंडीशन में उस कंपाउंड के पास ऐसे कैपेसिटी होते हैं जो वो कंपाउंड प्लान और पोलराइज लाइट को रोटेट करवा सकते हैं, और जो रोटेट करवा सकते हैं उसी को हम लोग बोलते हैं ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। लेकिन क्वेश्चन अभी ये जनरेट हो रहा है, ये ऑप्टिकली एक्टिव तो हम लोग समझ गए और प्लान और पोलराइज लाइट को कैसे रोटेट करवा सकते हैं वो भी हम लोग समझ गए, लेकिन कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिस इंस्ट्रूमेंट को यूज करके आप ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं कंपाउंड उसे आप मेजर कर सकते हो। तो जो इंस्ट्रूमेंट को यूज करके हम लोग कंपाउंड को देखते हैं कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं, कंपाउंड आपका ऑप्टिकल आइसोमर है कि नहीं, उस इंस्ट्रूमेंट को हम लोग क्या बोलते हैं, उस इंस्ट्रूमेंट को हम लोग बोलते हैं polarimeter. तो इस पॉइंट को आप याद रखना, जो polarimeter वो इंस्ट्रूमेंट है जिस इंस्ट्रूमेंट को यूज करके आप ये फाइंड आउट कर सकते हो जो आपका कंपाउंड जो है वो कंपाउंड आपका ऑप्टिकली एक्टिव है कि नहीं। तो अभी ऑप्टिकली एक्टिव भी हमें समझ में आ गया। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, ऑप्टिकली एक्टिव होने के लिए प्लान और पोलराइज लाइट को हम लोग रोटेट करवा रहे थे, लेकिन ये प्लान और पोलराइज लाइट क्या होते हैं, प्लान और पोलराइज लाइट आपको जानना है तो सबसे पहले आपको ये जान लेना है जो नॉर्मल जो लाइट होते हैं उस लाइट को हम लोग बोलते हैं नॉन पोलराइज। अभी नॉन पोलराइज मीन्स यहाँ पर जैसे डायग्राम में आप देख सकते हो जो लाइट की जो डायरेक्शन है वो डायरेक्शन हर जगह पे, हर, हर साइड में आप देख पा रहे हो, हर दिक-, हर दिशा में आप देख पा रहे हो लाइट की डायरेक्शन है। लेकिन इसी को जब हम लोग पोलराइज बोलेंगे तो उस कंडीशन में उसका जो डायरेक्शन होते हैं वो डायरेक्शन आपका एक ही साइड पे हो जाएंगे। That means यहाँ पर आप फाइंड आउट कर सकते हो और आप ये समझ सकते हो जो नॉन पोलराइज एंड पोलराइज के अंदर डिफरेंस क्या हुआ। नॉन पोलराइज हुआ तो लाइट की जो डायरेक्शन होंगे वो डायरेक्शन हर साइड में होंगे, जैसे पिक्चर में और डायग्राम में आप देख पा रहे हो। और उसी तरीके से जब आप पोलराइज लाइट की बात करोगे तो उस जगह पे आप क्या देख पाओगे, उस जगह पे आप देख पाओगे जो लाइट की जो डायरेक्शन होते हैं वो डायरेक्शन कैसे होंगे, वो डायरेक्शन सिंगल डायरेक्शन और एक ही साइड पे होंगे। उस कंडीशन में हम लोग उस लाइट को बोलते हैं पोलराइज लाइट। लेकिन किस तरीके से हम लोग नॉन पोलराइज लाइट को पोलराइज लाइट में कन्वर्ट करते हैं, तो इस पॉइंट पे स्टूडेंट्स को याद रखना है, जिस कंडीशन में आप कोई नॉर्मल लाइट लेते हो, जैसे हम लोग घर में जो नॉर्मल लाइट और बल्ब यूज करते हैं, they are all containing non polarize, और जो लाइट कंटेन करते हो नॉन पोलराइज होते हैं। और नॉन पोलराइज होने के लिए ही आपका घर में जब बल्ब आप ऑन करते हो, लाइट आप ऑन करते हो, आप देखते हो घर के हर साइड में प्रकाश हो जाते हैं। इसका मतलब वहां पर जो लाइट जो निकल रहा है वो लाइट के जो डायरेक्शन है हर साइड में हो रहा है, इसीलिए हम लोग इस लाइट को नॉन पोलराइज के हिसाब से कंसीडर करते हैं। तो आपको क्या कर लेना है, ऐसा नॉन पोलराइज लाइट को लेना है लेने के बाद उस लाइट को आपको क्या करना है, उस लाइट को आपको नाइकल प्रिज्म्स के ऊपर से भेजना है। जब उसे नाइकल प्रिज्म्स के ऊपर से भेजेंगे तो उस कंडीशन में जो डायरेक्शन हर साइड में है, ये डायरेक्शन आपका सिंगल डायरेक्शन और एक ही साइड के डायरेक्शन में कन्वर्ट हो जाएँगे। और उस कंडीशन में आप इसे कंसिडर करोगे और इस जगह पे आप इसे बना पाओगे जो नॉन पोलराइज लाइट आपका यहाँ पर किसमें कन्वर्ट हो चुका है, नॉन पोलराइज लाइट आपका यहाँ पर पोलराइज लाइट में कन्वर्ट हो चुका है। तो यहाँ पर आप डायग्राम में देख सकते हो, पिक्चर में देख सकते हो जो ये लाइट का आपका सोर्स है। हम लोग यहाँ पर नॉर्मल लाइट यह हर जगह पे हर डायरेक्शन में हम लोग इसको देख पा रहे हैं और यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं ये पोलराइजर है और इस जगह पे हम लोग देख पा रहे हैं जिसका जो डायरेक्शन है ये डायरेक्शन यहाँ पर सिंगल डायरेक्शन में हम लोग देख पा रहे हैं। लेकिन जब ये नॉर्मल लाइट को हम लोग क्या कर रहे हैं, नॉर्मल लाइट को जब तक हम लोग रोटेट नहीं करवाएँगे तब तक उसे हम लोग ऑप्टिकली एक्टिव नहीं बोल सकते। तो इस जगह पे हम लोग देख रहे हैं जो प्लानर पोलराइज लाइट के कोई टाइप की रोटेशन हम लोग नहीं देख रहे, वो स्ट्रेट लाइन पे यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं। लेकिन मैंने आपको बोला जो कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव हुआ तो उस जगह पे उसका रोटेशन होना जरूरी है। वो रोटेशन आपका लेफ्ट हैंड साइड में भी हो सकता है, वो रोटेशन आपका राइट हैंड साइड में भी हो सकता है। जैसे इस डायग्राम में आप देख पा रहे हो जो लाइट की जो सिंगल डायरेक्शन और जो पोलराइज लाइट है वो पोलराइज लाइट का यहाँ पर आप देखो जो इसे रोटेशन हो रहा है, यहाँ पर हम लोग इसको कंप्लीट रोटेशन होते हुए देख पा रहे हैं। दैट मीन्स ऐसा रोटेशन जब आप देखोगे उसी कंडीशन में आप क्या कंसीडर करोगे, उसी कंडीशन में आप कंसीडर करोगे जो कंपाउंड आपका ऐसे रोटेशन करवा रहा है, इसका मतलब वो कंपाउंड आपका ऑप्टिकली एक्टिव है और वो कंपाउंड को, उस कंपाउंड को आप यहाँ पर ऑप्टिकल आइसोमर के हिसाब से उसे कंसीडर कर सकते हो। तो यहाँ पर हम लोगों ने डायग्राम में देख लिया जो प्लान पोलराइज लाइट कैसे होते हैं और हम लोग नॉन पोलराइज लाइट को किस तरीके से हम लोग प्लान और पोलराइज लाइट के अंदर कंसीडर कर सकते हैं। तो यहाँ पर रोटेशन आपको एक पॉइंट को याद रखना है, क्योंकि रोटेशन के ऊपर डिपेंड करके मैं अभी आपको सेकंड पॉइंट समझाने वाला हूं, जिस पॉइंट को हम लोग क्या बोलते हैं, जिस पॉइंट को हम लोग बोलते हैं क्या, जिस पॉइंट को हम लोग specific rotation बोलते हैं। तो हम लोग specific rotation डिस्कस करने से पहले लास्टली मैं और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझाना चाहता हूं। जैसे मैंने अभी रोटेशन के बारे में बोला, ये रोटेशन लेफ्ट हैंड साइड में भी हो सकता है, ये रोटेशन आपका राइट हैंड साइड में भी हो सकता है, लेकिन आपको याद रखना है कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होना ही है और कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव हुआ तो उसी कंडीशन में वो प्लान पोलराइज लाइट को क्या करेंगे, प्लान पोलराइज लाइट को क्लॉकवाइज रोटेट करवा सकता है, नहीं तो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करवा सकते हैं। जब वो क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे उसे हम लोग बोलते हैं डेक्स्ट्रोरोटेटरी और उसे हम लोग प्लस सिंबल से भी लिखते हैं। लेकिन इस जगह पे मैं स्टूडेंट्स को एक पॉइंट याद करवाना चाहता हूं। स्टूडेंट्स को जब वो रिप्रेजेंट करेंगे, दैट मींस डेक्स्ट्रोरोटेटरी को जब रिप्रेजेंट करेंगे, उसे जब एब्रीवेटेड करेंगे, उस जगह पे उसे एब्रीवेट करने के लिए दो तरीका है। एक तो आप चाहो उसे स्मॉल डी से रिप्रेजेंट करो, नहीं तो आप उसे प्लस से रिप्रेजेंट करो, लेकिन उसको आप रिप्रेजेंट कैपिटल डी से नहीं करोगे। और कैपिटल डी से रिप्रेजेंट क्यों नहीं करोगे, कैपिटल डी किसका रिप्रेजेंट करते हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो को देख लेंगे और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग जान लेंगे। और उसी तरीके से ये जो रोटेशन मैंने आपको बोला क्लॉकवाइज, उसी तरीके से इसका एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकते हैं। तो जब आपका रोटेशन एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है उसको आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे, उसे आप रिप्रेजेंट करोगे स्मॉल एल से, नहीं तो माइनस से, और उसे आप कैसे रिप्रेजेंट नहीं करोगे, उसे आप कैपिटल एल से रिप्रेजेंट नहीं करोगे। तो उसके समझने के लिए यहाँ पर आपको ये समझ में आ चुका है जो आप डेक्स्ट्रोरोटेटरी और लीवोरोटेटरी क्या होते हैं और उसके अंदर डिफरेंस और डिफरेंस क्या होते हैं, और जब उसे आप रिप्रेजेंट करते हो तो उसे आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे। Plus small D, capital D आप यूज नहीं करोगे डेक्स्ट्रोरोटेटरी के लिए। उसी तरीके से जब आप लीवोरोटेटरी लिखते हो तो उस जगह पे आप रिप्रेजेंट करोगे स्मॉल एल, नहीं तो माइनस, और उसे आप नहीं लिखोगे कैपिटल एल से। जैसे यहां पर हम लोग एग्जाम्पल के हिसाब से लैक्टिक एसिड को ले रहे हैं, तो पहले क्वेश्चन तो ये जनरेट हो रहा है लैक्टिक एसिड क्या ऑप्टिकली एक्टिव है। मैंने बोला कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होने के लिए उसका एक क्राइटेरिया ये है जो कंपाउंड के पास एसिमेट्रिक कार्बन एटम होना चाहिए, कंपाउंड आपका चिराल कार्बन कंटेंट करना चाहिए, कंपाउंड के पास चिराल मॉलिक्यूल होना चाहिए। तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं जो लैक्टिक एसिड के अंदर चिराल कार्बन है और किराल कार्बन है। क्यों? क्योंकि इस जगह पे इस कार्बन के अंदर हम लोग अलग-अलग टाइप की यहाँ पर चार अलग-अलग टाइप के ग्रुप देख रहे हैं, और हम लोग जानते हैं जिस कंडीशन में कार्बन वो चार अलग-अलग टाइप के ग्रुप कंटेन करते हैं उस कंडीशन में उस कार्बन को हम लोग चिराल कार्बन और किराल कार्बन बोलते हैं। तो कंपाउंड आपका चिराल मॉलिक्यूल हुआ, कंपाउंड आपका चिराल कार्बन कंटेन किए, तो उस कंडीशन में कंपाउंड क्या हो सकता है, कंपाउंड उस जगह पे ऑप्टिकली एक्टिव हो सकता है। इसी रीजन के लिए लैक्टिक एसिड के पास ये कैपेसिटी होते हैं जो कंपाउंड को वो क्या कर सकते हैं, कंपाउंड के ऊपर से जब हम लोग प्लान पोलराइज्ड लाइट को पास करेंगे लैक्टिक एसिड के ऊपर से, तो कंपाउंड क्या कर सकता है, उसे रोटेट करवा सकता है। रोटेशन किस तरीके से कर सकता है, वो रोटेशन राइट साइड से कर सकता है, रोटेशन लेफ्ट हैंड साइड से भी कर सकते हैं। जब राइट साइड से करेंगे तब उसे हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे प्लस नहीं तो स्मॉल डी, और जब वो लेफ्ट हैंड साइड में करेंगे तो उस जगह पे हम लोग उसको रिप्रेजेंट करेंगे माइनस नहीं तो स्मॉल एल लैक्टिक एसिड। तो यहां पर हम लोगों ने समझ लिए डेक्स्ट्रो एंड लीवोरोटेटरी क्या होते हैं। जैसे मैंने अभी बोला रोटेशन तो दिखा, लेकिन रोटेशन कितने एंगल में होंगे जब उसे आपको फाइंड आउट करना है तो उस कंडीशन में हम लोग जिस फॉर्मूला जिस, जिस वर्ड से इसे एक्सप्लेन करते हैं उसे हम लोग बोलते हैं specific rotation. और इस पॉइंट पे मैं सभी स्टूडेंट्स को ये बोलना चाहता हूं, जो स्टूडेंट्स आपका NEET के लिए हो, जो स्टूडेंट्स आपका JEE के लिए हो, और स्टूडेंट्स आपका Board के लिए हो और University के लिए हो, स्टूडेंट्स को इस जगह पे आपको अच्छे तरीके से याद रखना है, क्योंकि हर एग्जाम में, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में specific rotation से ये न्यूमेरिकल पूछा जाते हैं। और न्यूमेरिकल जो पूछा जाते हैं तो उस न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए आप कौन से फॉर्मूला यूज करोगे, कैसे यूज करोगे, वो आपको मैं अभी समझाने वाला हूं। तो ये जो specific rotation है, ये specific rotation क्या होते हैं? Specific rotation is defined as the rotation produced by the solution length of 10 centimeter and unit concentration is 1 gram per ml for giving length of light at given temperature. तो आपको ये क्वेश्चन पूछा जाते हैं specific rotations का डेफिनेशन। तो जो डेफिनेशन मैंने आपको अभी बोला वो डेफिनेशन आपको एग्जाम में लिखना है जब आपको ये क्वेश्चन पूछा जाएंगे। लेकिन इस पॉइंट पे स्टूडेंट्स को ये भी याद रखना है तो specific rotation डिपेंड किसके ऊपर करते हैं, उसका जो रोटेशन हो रहा है, उसका जो एंगल हो रहा है, जो आपको फाइंड आउट करना है वो डिपेंड किसके ऊपर करता है। तो ये आपको याद रखना है specific rotation के लिए डेफिनेटली कंपाउंड तो आपको ऑप्टिकली एक्टिव होना ही है, लेकिन उसके बाद भी क्या-क्या फैक्टर होते हैं, उसके बाद फैक्टर होते हैं जो सब्सटेंस आप यूज कर रहे हो, जो कंपाउंड को आप रोटेशन फाइंड आउट करना चाहते हो उस कंपाउंड का नेचर क्या है। उसके साथ ही साथ आपको ये भी देखना है जो वेवलेंथ ऑफ लाइट जो यूज कर रहे हो वो कैसा है। उसके साथ आपको देखना है आपका कंपाउंड की जो कंसेंट्रेशन, कंसेंट्रेशन कंपाउंड को देखने के लिए जो सोल्यूशन आपने बनाया जिसका रोटेशन आपको फाइंड आउट करना है, जो सोल्यूशन आपने बनाया उसका कंसेंट्रेशन क्या है, थिकनेस ऑफ लेयर क्या है और नेचर ऑफ सॉल्वेंट क्या है और टेम्परेचर आपने प्रॉपरली मेंटेन किया है कि नहीं। तो ये सभी फैक्टर होते हैं जिस फैक्टर के ऊपर डिपेंड करके आप कंपाउंड को specific rotation फाइंड आउट कर सकते हो। तो जब आप कंपाउंड का specific rotation फाइंड आउट करोगे तो उस जगह पे स्टूडेंट्स को ये जो पॉइंट मैंने आपको बोला, ये जो पैरामीटर मैंने आपको बोला, इस पैरामीटर को आपको प्रॉपरली मेंटेन करना है और उसके बाद ही उस कंपाउंड का आप specific rotation फाइंड आउट कर सकते हो। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, ये specific rotation फाइंड आउट करने के लिए हम लोग फॉर्मूला क्या यूज करेंगे। तो जो पहला फॉर्मूला आप देख पा रहे हो ये फॉर्मूला है alpha divided by L into rho. Second जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला है alpha divided by L into C and third जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला है आपका 100 into alpha divided by L into C. तो ये जो तीन फॉर्मूला मैं आपको यहां पर समझा रहा हूं, इस तीन फॉर्मूला को आप यूज करोगे और इस तीन फॉर्मूला को यूज करके आप specific रोटेशंस को फाइंड आउट कर सकते हो। लेकिन क्वेश्चन अभी ये जनरेट हो रहा है जो ये पर्टिकुलर जो फॉर्मूला मैं आपको बोल रहा हूं यहां पर कौन सी फॉर्मूला कब किस तरीके से आप यूज करोगे जो आपको जानना जरूरी है। तो हम लोग अभी देख लेते हैं किस तरीके से हम लोग फॉर्मूला को यूज करेंगे। मान लेते हैं जो आपके पास कोई कंपाउंड दिया जा रहा है वो कंपाउंड आपका प्योर फॉर्म में है, वो कंपाउंड आपका प्योर लिक्विड है। जब कंपाउंड आपका प्योर लिक्विड होगा उस कंडीशन में उसका specific rotation फाइंड आउट आप करना चाहते हो तो उस जगह पे आपको फॉर्मूला क्या यूज करना है, उस जगह पे आपको फॉर्मूला यूज करना है alpha divided by L into rho. और जब इसे आप लिखते हो और जब इसे आप बोलते हो तो उस जगह पे आप कैसे बोलोगे, उस जगह पे आप बोलोगे specific rotation is equal to observe rotation divided by path length in decimeter into density in gram per ml। और यहाँ पर जो मैंने अल्फा बोला, एल बोला, रो बोला, वो हर एक चीज हर एक पॉइंट को इंडिकेट करते हैं। जैसे अल्फा यहाँ पर ऑब्जर्व रोटेशन के इंडिकेट करते हैं, एल जो मैंने यहाँ पर बोला वो length of sample of tube in decimetre indicate करते हैं, रो जो मैंने बोला ये density of pure liquid indicate करते हैं, टी यहाँ पर टेम्परेचर इंडिकेट करते हैं। और यहाँ पर हर एक पॉइंट जो मैंने आपको अभी एक्सप्लेनेशन किया, यहाँ पर हर एक पॉइंट हर एक चीज को इंडिकेट करते हैं। ये पॉइंट को आपको याद रखना है। तो ओवरऑल यहाँ पर आपको ये चीज याद रखना है, जब आपके पास सैंपल प्योर लिक्विड हो तो उस जगह पे आप फॉर्मूला यूज करोगे alpha divided by L into rho, L into rho. तो इस जगह पे आपने देख लिया जो फॉर्मूला को आप पर्टिकुलरली यूज करोगे जब आपका प्योर लिक्विड का specific rotation फाइंड आउट करने के लिए बोला गया है। जब आपके पास कोई सॉल्यूशन दिया जा रहा है और उसका specific rotation फाइंड आउट करने के लिए बोला जा रहा है तब आप फॉर्मूला यूज करोगे alpha divided by L into C. और जब इसे आप रीड करोगे, जब इसे आप एक्सप्लेन करोगे तो उस कंडीशन में आप बोलोगे specific rotation is equal to Observe rotation divided by path length in decimetre into concentration in gram per ml. लेकिन इस जगह पे मैं स्टूडेंट्स को ये बोलना चाहता हूं, ये जो कंसंट्रेशन आप देख रहे हो, जब आपका सॉल्यूशन दिया जा रहा है, कंसंट्रेशन आपको ग्राम पर एमएल में बोला जा रहा है, तब आप इस जगह पे फॉर्मूला यूज करोगे। और मान लेते हैं जिस जगह पे आपका कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन बोला गया है परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी, उस कंडीशन में आप कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे? उस जगह पे आप फॉर्मूला यूज करोगे 100 into alpha divided by L into C. और उसे आप रीड कैसे करोगे? उसे आप रीड करोगे specific rotation is equal to observe rotation divided by path length in decimetre into concentration in percentage W by V. तो यहां पर आपने देखा तीन अलग-अलग फॉर्मूला और मैंने आपको समझाया तीन अलग-अलग फॉर्मूला को आप कब यूज करोगे। तो इसे हम लोग समरी के फॉर्म में देख लेते हैं। जो पहला फॉर्मूला मैंने आपको बोला alpha divided by L into rho, इसे आप कब यूज करोगे? इसे आप तब यूज करोगे जिस जगह पे आप क्या देख पा रहे हो, जिस जगह पे डेंसिटी ऑफ लिक्विड आपको दिया गया है ग्राम पर एमएल के हिसाब से। सेकेंड जो फॉर्मूला मैंने आपको बोला, ये फॉर्मूला है alpha divided by L into C, इसे आप कब यूज करोगे? जिस जगह पे आपका कंसंट्रेशन दिया गया है ग्राम पर एमएल में। और जब थर्ड जो फॉर्मूला मैं आपको बोला 100 into alpha divided by L into C, इसे आप तब यूज करोगे जिस कंडीशन में आपका कंसंट्रेशन दिया गया है परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी में। तो यहां पर आपने देख लिया, पहला फॉर्मूला में हम लोगों ने रो, सेकंड फॉर्मूला में हम लोगों ने यहाँ पर सी, एंड थर्ड फॉर्मूला में यहाँ पर हम लोगों ने 100 into alpha divide by L into C use किए। इसका मतलब आपके सामने जब न्यूमेरिकल पूछा जाएगा तो एग्जामिनर आपको किस तरीके से पूछ सकता है? एग्जामिनर आपको जो कंसंट्रेशन दिया जा रहा है उस जगह पे वो डेंसिटी के फॉर्म में पूछ सकता है, आपका कंसंट्रेशन यहाँ पर ग्राम पर एमएल में पूछ सकते हैं, नहीं तो कंसंट्रेशन आपको परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी में पूछा जा सकता है। तो आपको देख लेना है जो एग्जामिनर आपको क्वेश्चन किस तरीके से पूछ रहा है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपका क्वेश्चन किस तरीके से पूछ रहा है, वो आपको डेंसिटी रिगार्डिंग पूछ रहा है तो उस जगह पे आप पहला फॉर्मूला यूज करोगे। जब उस जगह पे कंसंट्रेशन आपको ग्राम पर एमएल में दिया गया है तो आप इस सेकंड फॉर्मूला यूज करोगे, और जिस जगह पे आपको concentration percentage W by V में दिया जा रहा है तो उस कंडीशन में आप यहाँ पर थर्ड फॉर्मूला यूज करोगे। तो अभी हम लोग देख लेते हैं इस तीन फॉर्मूला को यूज करके किस तरीके से न्यूमेरिकल को सॉल्व किया जा सकता है जब न्यूमेरिकल आपको एग्जाम में पूछा जाएंगे। तो पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है, क्वेश्चन ऐसे पूछा जा रहा है, what are the specific rotation of a compound X when the concentration is 0.8% W by V, angle of rotation is 2.5 and tube length is 25 centimetre. तो जैसे मैंने आपको तीन आपको फॉर्मूला मैंने सिखाया, तीन ट्रिक मैंने आपको सिखाया और आपको मैंने बोल भी दिया या हर एक ट्रिक को आप किस किस जगह पे यूज करोगे। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं जो कंसंट्रेशन यहाँ पर क्या बोला गया है, कंसंट्रेशन यहाँ पर परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी बोला गया है। तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हो जो जब आपको concentration percentage W by V बोला गया है तो आप यहाँ पर कौन सी फॉर्मूला यूज करोगे। तो डेफिनेटली जो थर्ड वाला फॉर्मूला मैंने आपको सिखाया वो फॉर्मूला आपको यूज करना है। तो अभी हम लोग फॉर्मूला यूज करके इसे सॉल्व कर लेते हैं। जैसे क्वेश्चन पेपर में हम लोग देख पा रहे हैं जिसका एंगल ऑफ रोटेशन जो अल्फा कितना है 2.5 है, ट्यूब जो है उसका लेंथ कितना है, 25 सेंटीमीटर है, इसे आपको डेसीमीटर में कन्वर्ट कर देना है। तो डेसीमीटर में हम लोग कन्वर्ट करने के लिए इसको 10 से डिवाइड करेंगे तो वो डेसीमीटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कॉन्सेंट्रेशन है, कंसंट्रेशन यहाँ पर 0.8% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू बोला गया है। तो अभी फॉर्मूला मैंने बोला आपको थर्ड फॉर्मूला यूज करना है। तो मैंने आपको बोल दिया था जब आपको percentage W by W by V बोला जा रहा है तो आपको फॉर्मूला कौन सा यूज करना है, फॉर्मूला आपको यूज करना है 100 into alpha divided by L into C. तो ये फॉर्मूला लिखने के बाद आपको जो वैल्यू है वो वैल्यू आपको पुट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो यहाँ पर अल्फा का वैल्यू कितना है 2.5, तो यहाँ पर 2.5 डाल दो। इस जगह पे आपका जो ट्यूब का जो लेंथ है कितना है 2.5 है, तो 2.5 यहाँ पर डाल दिया गया है। और कंसंट्रेशन कितना है, कंसंट्रेशन यहाँ पर आपका 0.8 है, तो आपको ये 0.8 यहाँ पर डाल देना है। जब इसको डालने के बाद आप कैलकुलेशन करोगे तो आपका यहाँ पर आंसर निकल रहा है 125 डिग्री। उसी तरीके से जैसे हम लोगों ने यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व किया, हम लोग अभी क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करके देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 में बोला जा रहा है if a solution of a compound X has an major rotation is 25 degree in 5 decimetre tube, then what is the specific rotation. तो यहां पर कंसंट्रेशन कितना बोला गया है, ग्राम पर एमएल। तो मैंने आपको बोल दिया था जब ग्राम पर एमएल आपको पूछा जा रहा है तो उस जगह पे आप कौन से फॉर्मूला यूज करोगे, आप फॉर्मूला यूज करोगे 100 इंटू अल्फा डिवाइडेड बाय यहाँ पर आपको एल इंटू सी। तो अभी क्वेश्चन ये जनरेट हो रहा है, यहाँ पर आपने ये वाला फॉर्मूला यूज क्यों किया, यहाँ पर और दो फॉर्मूला यूज क्यों नहीं किया, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने जो ग्राम पर एम एल जो है और जो 30 ग्राम पर 100 एम एल है, इसको हमें यहाँ पर परसेंटेज डब्ल्यू बाई वी में हम लोगों को कन्वर्ट किया गया है और हम लोगों ने इस पर कन्वर्ट किया है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर फॉर्मूला नंबर 3 यूज किए। तो यहाँ पर फॉर्मूला हम लोगों को पहले लिख लेना है, जो फॉर्मूला है 100 into alpha divided by L into C. तो 100 के जगह पे आपको 100 ही रखना है। अल्फा आपका कितना है, रोटेशन कितना है आपका क्वेश्चन पेपर में 25 है, तो आप यहाँ पर 25 लिख दो। इस जगह पे आप जो एल है, लेंथ कितना है आपका, लेंथ यहाँ पर आपका 5 डेसीमीटर है, तो यहाँ पर आपको यहाँ पर 5 डीएम आपने लिख दिया। और उसके बाद आपका यहाँ पर जो कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन कितना है 30% है, इसीलिए आपको यहाँ पर 30 लिख रहा है और इस जगह पे इसको आपको कट कर लेना है। जब आप इसका फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद इसको सिर्फ सॉल्व करोगे तो उस जगह पे आपके आंसर निकलेंगे 16.66 डिग्री। तो यहाँ पर हम लोगों ने देख लिया दो न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व किया जा रहा है और हम लोगों ने ये भी देख लिया ये दो न्यूमेरिकल को हम लोगों ने कौन से फॉर्मूला अप्लाई करके किस तरीके से सॉल्व किया। तो ऐसा ही न्यूमेरिकल आपको NEET लेवल में हो, JEE लेवल में हो, कोई भी टाइप की कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लेवल में हो, ऐसा पूछा जा सकता है। जब आपको ऐसा क्वेश्चन पूछेंगे तो उस जगह पे आपको फॉर्मूला जैसे मैंने यूज करके सॉल्व किया इसी तरीके से आपको सॉल्व करके यूज करके इसको सॉल्व करना है। सिर्फ आप इसको देख लेना, जो क्वेश्चन पेपर में आपको डेंसिटी पूछा है तो आप पहला फॉर्मूला यूज करोगे, क्वेश्चन में क्वेश्चन पेपर में आपका कंसंट्रेशन पूछा गया है तो उस जगह पे सेकंड फार्मूला यूज करोगे, और क्वेश्चन पेपर में आपको डब्ल्यू बाई वी पूछा गया है तो उस जगह पे आप थर्ड फार्मूला यूज करोगे। सो, आज के लेक्चर में इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग और भी OPTICAL ISOMERISM के बारे में और भी बहुत कुछ जानेंगे, स्टेरियो isomers के बारे में भी और बहुत कुछ जानेंगे और देख लेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को, जो पॉइंट को NEET लेवल में और बाकी सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है। So thank you each and every students, each and every viewer for your support, for your love and for your valuable comment. So thank you, thank you again.